Hello everyone, welcome to GATE Wallah। मैं अंकित शर्मा आप सबका स्वागत करता हूं इस बहुत प्यारे से सेशन में। तो यहां पे हम डिस्कस करने वाले हैं कि 18 अक्टूबर, राइट, आज के दिन जो अमेंडमेंट आया है Engineering Services Examination को लेके, जो कि नाइन्थ ऑफ फरवरी 2025 में होना था, उसको लेके जो अमेंडमेंट आया है हम उसकी बात करने वाले हैं, राइट। तो आपका जो एग्जाम नाइन्थ ऑफ फरवरी को होने वाला था, अब होगा साहब जून के महीने में, ठीक है, 2025 जून के महीने में। कब होगा, सेशन में बने रहिएगा, कंप्लीट इंफॉर्मेशन आपको मिलने वाली है, राइट। तो अब देखिए क्या बातें यहां पे कही गई हैं, जरा समझते हैं। पहला जो आपका नोटिफिकेशन था, जो फॉर्म भरना था, वो 18 सितंबर से लेके 8 अक्टूबर के बीच में था। अब ये चेंज हो गया है, अब आप 18 अक्टूबर से लेके 22 नवंबर तक फिर से फॉर्म भर सकते हैं, तो नया फॉर्म भर सकते हैं। ध्यान दीजिएगा, आपको दोबारा फॉर्म भरने की जरूरत नहीं है, ये केवल उन लोगों के लिए लागू हो रहा है जो पहली बार फॉर्म भरेंगे, ठीक है। अगर आप फॉर्म भर चुके हो तो आपके लिए Correction Window होगा जिसमें आप जाके चेंजेस कर सकते हो, आपको नया फॉर्म भरने की जरूरत नहीं है, ऐसा यहां पे लिखा हुआ है, राइट, ठीक है। और जो पहले जो Correction Window था वो नाइन्थ ऑफ अक्टूबर से लेके 15 अक्टूबर के बीच में था, अब ये Correction Window 23 नवंबर से लेके 29 नवंबर के बीच में हो गया। देखिए 22 नवंबर तक आप फॉर्म भर रहे हो, ठीक है, और 23 नवंबर से आपका Correction Window चालू हो गया। UPSC ने बड़ा साफ-साफ लिखा है कि combined window for new application and also enabling the old ones to make changes with respect to amendment, combined correction edit window for all the application. अगर आप पहले फॉर्म भर चुके हो तो आपको नया फॉर्म भरने की जरूरत नहीं है, नई फीस देने की जरूरत नहीं है, केवल आप करेक्शन करोगे, ठीक है, और वो करेक्शन का यहां पे आपको अधिकार मिल रहा है UPSC के थ्रू, तो ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, राइट। तो ये चीजें यहां पे क्लियर हुई। अब आगे की और इंफॉर्मेशन पे चलते हैं, ठीक है। अब यहां पे कहा जा रहा है कि candidates who have already applied for the examination need not to apply again, जैसा मैंने कहा कि आपको दोबारा देने की जरूरत नहीं है। However, they would able to make correction in their OTR profile during the application window. ठीक है, जो आपका वन टाइम रजिस्ट्रेशन प्रोफाइल है उसमें आप करेक्शन कर सकते हो फ्रॉम एटीन्थ, ठीक है, अक्टूबर टू 22 नवंबर। इस ड्यूरेशन में आप अपना अगर ओटीआर प्रोफाइल में किसी ने डेट ऑफ बर्थ गलत डाल दी, किसी ने नाम गलत डाल दिया, पिताजी का नाम गलत डाल दिया, आप परेशान हो रहे थे क्योंकि मेरे पास ऐसे बहुत सारे मैसेजेस आ रहे थे, तो राइट, वो भी करेक्शन का आपको अब यहां पे अधिकार मिल गया है। The correction edit window shall be open from 23/11/2024 to 29/11/2024, मतलब 23 नवंबर से 24 नवंबर के बीच में ये Correction Window आपको मिल जाएगा, right? The candidates who have already applied for the examination need not to apply again. However, they would be able to make correction in their application form during the application window from 18th October to 22 नवंबर, ठीक है। तो ये आपको अधिकार मिल रहा है यहाँ पे। चलिए अब सबसे महत्वपूर्ण चीज कि ये डिपार्टमेंट ऐड हुए हैं, जैसे रे, ठीक है, सिविल इंजीनियरिंग में IRMS ऐड हुआ है, रेलवे स्टोर सर्विसेज ऐड हुआ है, ठीक है, मैकेनिकल में IRMS ऐड हुआ है, मैकेनिकल वाला, और रेलवे स्टोर्स ऐड हुआ है। ऐसे ही इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स में भी ये ऐड हुए हैं। तो ये सारी चीजें यहाँ पे ऐड हुई हैं। जो डिपार्टमेंट रेलवे वाला डिपार्टमेंट ऐड हुआ है जो आपको नहीं दिख रहा था, वो सारी इंफॉर्मेशन यहाँ पे दिखाई जा रही है, राइट। अब ठीक है, यहाँ पे ESE 2025 में जो ईडब्ल्यूएस वाले बच्चे हैं उनको किस ईयर का फाइनेंशियल, ठीक है, सर्टिफिकेट देना है, ठीक है, वो आपको देना है 23-24 का, ठीक है, फिर आपको, अ, 23-24 तक का देना है। और यहाँ पे, ठीक है, ओबीसी कैंडिडेट्स हैं उनको आपको देना है नॉन क्रीमी लेयर जो क्लेम कर रहे हैं नॉन क्रीमी लेयर का, तो इनकम फॉर फाइनेंशियल ईयर 23-24, 22-23, 21-22 ये उन्हें देना है ऑन और आफ्टर 1 अप्रैल 2024, ठीक है, उसके बाद इन्हें ये देना है। अब सबसे महत्वपूर्ण चीज यहाँ पे जो मैं बात करने वाला हूं, ठीक है, वो आपकी है डेट की, ठीक है। डेट कहां पे लिखा हुआ है, ठीक है, डेट आपका लिखा हुआ है साहब पैरा नंबर 5 में, ठीक है। पैरा नंबर 5 कहां चला गया हमारा, ठीक है, जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, ठीक है, वो ये रही कि आपका जो एग्जाम होगा preliminary stage 1 examination of engineering services examination for recruitment to the services post mentioned in para 2 below will be held by the Union Public Service Commission on the 8th of June 2025, ठीक है। तो दो आठ जून 2025 को आपका एग्जाम होगा। आप इत्मीनान से गेट लिखिए, गेट के साथ अब इसका कोई क्लैश नहीं हो रहा है। स्टार्टिंग में कई लोगों ने इस पे भी कंट्रोवर्सीज की थी, हम लोग शांत बैठे हुए थे, मैंने कहा यार ऐसा हो नहीं सकता है, ठीक है। UPSC और गेट इस देश की बहुत, ठीक है, सिंसियर ऑर्गेनाइजेशंस है, बहुत मैच्योर ऑर्गेनाइजेशंस है, उन्हें पता है, ठीक है। फिर ये सारी चीजें हुई। तो अब 8 जून को आपका पेपर होगा, तो 8 जून के लिए आप तैयारी करिए साहब, ठीक है। आप अच्छे से अपना गेट दीजिए पहले, फिर उसके बाद करिए जीएस, आपका बहुत अच्छे से तैयार हो जाएगा, राइट। तो यही सारी इंफॉर्मेशन है। और यहाँ पे कुछ, ठीक है, फिजिकल रिक्वायरमेंट के बारे में भी इंफॉर्मेशन दे रखी है, which is not that much important. जो जो इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन थी वो मैंने आपको बता दिया है। अगर कुछ और चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिए, हम इस पे डिटेल वीडियो भी लाएंगे। Best of luck.